मैं पंडितमरिश भट आप सभी सम्मानित अच्छात्र चात्राओं का हार्दी का पनेंदर करता हूँ अपने इस आनलाइन प्लेटफर्म पर आज की जो शरिंखला है वो महत्यपुन प्रश्णोत्रे की सरिंखला है और सभी जो टॉपिक हैं उन टॉपिक से प्रश्णों को लेने का प्रयास किया गया है ताकि आपकी तयारी को और अच्छा बनाया जा सके, अच्छा किया जा सके, तो आए हम बिना कुछ भूमिका के ही अपने प्रषणों को आते हैं और इसको करने का प्रियास करते हैं, सभी लोगों को सब दिल से राधे राधे, आजाइए, पहले हम प्रषण पे चलते हैं और इस प्रषण को देखते हैं, पहला question ही आपके सामनी है जागना मूल रूप से क्रिया का प्रथम प्रेरणार्थक रूप क्या होगा ये आपका question है आपसे पूछा है जो जागना है ये जागना मूल रूप से क्रिया का प्रथम प्रेरणार्थक रूप क्या होगा क्या पूछा है प्रथम प्रेरनार्थक जो प्रेरनार्थक क्रियाएं होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं आपको यह पता है कि प्रेरनार्थक क्रियाएं कितने प्रकार की होती हैं दो प्रकार की होती हैं एक को हम कहते हैं प्रथम प्रेरनार्थक और दूसरे को कहते हैं दूतिय प्रेरनार् क्रिया है जागना में जब जाग में जो क्रिया होती है इस जाग में जब हम आपको नाप्रत्य लगाते हैं तो क्या होता है जागना क्रिया आना प्रत्य लगा करके जगाना और वाना प्रत्य लगा करके जगवाना बनाया जाता है तो प्रथम प्रणार्थक में यानि जाग जगवाना नहीं होगा जगाना या जगाया तो जो आपका उत्तर होगा प्यारे जो उत्तर आपका बनेगा वो उत्तर क्या बन जाएगा जो इसका उत्तर होगा आपका प्रणार्थक क्रियाओं में यहां पर क्या हो जाएगा प्रथम प्रणार्थक क्रियाओं में हमारा क्या आएगा जगाना आजाएगा प्रथम प्रेणार्थक क्रिया में क्या आजाता है ये जगाना आजाता है और जगवाना में आना प्रत्य लगा करके प्रथम प्रेणार्थक ये जगवाना क्या हो जाएगा ये दूती ये प्रेणार्थक हो जाएगा और जगाना क्या हो तो प्रथम प्रिणलार्थ आपसे पूझा गया है, उत्तर क्या हो जाएगा, सी भी कलपाप का सही हो जाता है, कुश्चिन नंबर दो, दो में क्या कहते हैं, अगय जी को किस कृद्ध के लिए ज्यान पीट पूरस्कार मिला, पूछा है कि अगय जी को किस कृद्ध के लिए एंसर दिया है आंगयन के पारद्वार कितनी नाओं में कितनी बार इत्यलम या इन में से कोई नहीं है आपसे पूछा है question नमर दो अगय जी को किस कृत के लिए ज्यान पीट पुरसकार मिला है यह आपको बताना है तो 1978 में होता क्या है जी है इनको ग्यान पीट पुरसकार मिला है कब मिला है जी 1978 इसमी में कितनी नाओं में कितनी बार के लिए इनको क्या मिलता है ज्यान पीट पुरसकार मिलता है clear है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, बी विकल्प क्या हो जाता है, आपका सही हो जाता है, question number 3 की तरफ बढ़ते हैं, इत्यलम इन ही की रचना है, question number 3 क्या है, अब्ये की दृष्ट से, किस दृष्ट से, अब्ये, अब्ये की दृष्ट से कौन सा कथन तूटि पूर्ण ह कौन सा कथम क्या है तूटी पूर्ण है यानि अब्य की दृष्ट से कौन सा कथम तूटी पूर्ण है यानि गलत है अब्य क्या है ये विकारी शब्द होते हैं ऐसा कहा जारा अब्य क्या होते हैं ये विकारी शब्द होते हैं अब्य ओविकारी शब्द होते हैं अब्य एलि शब्द प्रतेक दसा में अपने मूल रूप में बने रहते हैं. यह चार श्चिट्मेंट है, पूछा है, तुरूटी पूछा है, याईनी गलत कौन सा है? अब्य को हम औविकारी शब्द के नाम से जानते हैं ते विकारी शब्द है यानि ये आपका तुरूटी है गलत है ये औविकारी होते है यानि ये सही है ये लिंग बचन कारक कालाद के सकारण परिवर्तित होते हैं नहीं जी यानि ये परिवर्तन निनका नहीं होता है यानि ये गलत है और विकारी सब्द प्रतेग दसा में अपने मूल रूप में बने रहते ये बात सही है तो इसमें पूछा है तुरुटी पूर्ण कौन हो गया तो यहां पर तुरुटी पूर्ण क्या हो जाता है आपका पहला और तीसरा जो विकल्प हो जाएगा ओ क्या हो जाता है तुरुटी पूर्ण हो जाता है और उत्तर क्या हो जायगा क्या दो चार सही है जोस्रा सही है तुरुटी पूर्ण पूछा है इसलिए तीन का उत्तर, सी विकल्प क्या हो जाएगा, आपका सही हो जाएगा, clear, चलिए, आगे, question number हम चार में पहुँचते हैं, question number 4 कहते हैं, कि गोश्वामी तुलसी दास का निधन, वारानसी के किस घाट पर हुआ था, गोश्वामी तुलसी दास का जो निधन है, वो वारानसी के क किस घाट पर हुआ था, दसा सुमेद घाट पर हुआ, असी घाट पर हुआ, राम घाट पर हुआ, या मड़ी कड़ी का घाट पर हुआ, इसका तुलसी दास जी का निधन किस घाट पर हुआ, आपको पता है, संबस सोले सो असी असी गंग के ती, यानि किस घाट पर हुआ, असीघाट पर इनका क्या हो जाता है इनकी यहाँ पर देहा उशान हो जाता है तो तुलशीदास का जो निधन हुआ वराण्सी के किस घाट पर असीघाट पर होता है चलिए अगले कोश्चन के तरब पढ़ते हैं कोश्चन नमर पांच निम्न लिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रियोग हुआ है क्या पूछा है अकर्मक क्रिया का प्रियोग हुआ है यहाँ पर पूछा है किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रियोग हुआ दिया है यहाँ पर भौरा फूलों का रस पीता है क्या ये कर्मक्रिया है बूद बूद से घड़ा भरता है क्या ये कर्मक्रिया है सीवेंद्र अरबिंद को पुस्तक देता है क्या ये कर्मक्रिया है वह पढ़ता है क्या ये कर्मक्रिया है आपको बताना है जब क्रिया में हम क्या लगाते हैं क्या लगाते हैं जी क्या लगाते हैं और उत्तर मिलता है तो वह क्या होगा उत्तर अगर मिलेगा तो सकर्मक नहीं मिलेगा तो अकर्मक होता है तो ध्यान रखें क्या पीता है रस पीता है यह मिला यानि यह सकर्मक क्रिया हो गया ठीक है बूद बूद से घड़ा भरता है क्य क्या भरता है नहीं नहीं बूद्ध भड़ा कैसे भर रहा है क्या भरता है नहीं कैसे भर रहा है तो बूद्ध भूद्ध से भरा भर क्या से नहीं उत्तर मिलेगा सिवेंदर अर्विंद को पुस्तक देता है क्या देता है जी पुस्तक देता है क्या देता है पुस्तक देता है यानि ये भी कर्म उपस्तित है वह पढ़ता है क्या पढ़ता है ये अलग बात है कर्म यहां दिखाई ने दिया लेकिन पढ़ना क्रिया ही सकर्मक है, इसलिए ये भी वाग की जो होगा, वो सकर्मक होगा, यहां का जो उत्तर होगा, वो उत्तर क्या हो जाएगा प्यारे, जो उत्तर होगा, वो उत्तर होगा आपका यहां पर बूद बूद से घड़ा भरता है, यह आपका उत्तर क्या हो ज ऐसे खड़ा बरता है। यह जो वाक्य है, एक कैसा क्रिया की रूप से देखा जाएगा तो यह अकर्म क्रिया का न्तरगत आता है अतो कैसे हो गया आपका भीविकल्ब सफ़ी हो जाता है. Q 6 क्षाग सब्सार कुल सा बोल यहां पर जो खग कुल है यह कैसा बोल है कुल कुल सा बोल किसले का अंचट डोल हा लोय यह लतिका भी भरलाई मधमुकुल नवल रसगागरी बीति भीभावरी जागरी यहां खग कुल, यानि खग कुल मतलब बंस, पच्छियों का बंस, कैसा बोल ला है, कुल कुल की आवाज बोल ला है, यानि इस कुल का अर्थ है अलग, इस कुल का अर्थ आवाज हुआ, इसलिए यहां पर कौन सा अलंकार होगा, सब्द एक के अलग-अलग अर्थ होते हैं, तो वहाँ पर अलंकार होता है, यमक अलंकार होता है, क्या हो जाएगा, वहाँ पर यमक अलंकार आपका हो जाता है, clear, तो सी भी कल्ब आपका सही हो जाएगा, question number 7, हिंदी में कुल कितने सर्वनाम होते हैं, अगर हिंदी में क्या 6 प्रकार के सर्वनाम होते हैं, कुल कितने सर्वनाम होते हैं, 6 सर्वनाम होते हैं, 11 सर्वनाम, 3 सर्वनाम या 8 सर्वनाम, जब हम प्रकार पूछते हैं क्या प्रकार पूछते हैं सर्वनाम कितने प्रकार के होती है अगर प्रकार पूछा जाए तो आपका उत्तर होता है 6 सर्वनाम कितने प्रकार के होती है उत्तर होगा आपका 6 लेकिन जब संख्या पूछी जाए पुल कितने सर्मनाम होते हैं कितने मतलब यहां पर संख्या की बात की जा रही है तो संख्या कितनी होती है संख्या कितनी होती है संख्या कितनी होती है तो संख्या जो सर्मनामों की होती है प्यारे वो संख्या कौन कौन सी होती है संख्या कौन कौन सी होती है एक मैं सर्मनाम ह मैं, तू, मैं तू, आप, यह, वह, यह, वह, कौन, क्या, यह, वह, ऐसे लिखते हैं, यह, वह, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या, आप इसको काउंट कर लीजी, कितना है, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, इग्यार है, यह, आपके कितने सर्वनाम होते हैं, एक, ग्यार सर्वनाम हो कहते हैं, तो सर्वनाम की अगर संख्या प्यारे पूछी जाए, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, बी विकल्प क्या हो जाता है, सही हो जाता है, यानि सर्वनाम की संख्या ग्यारे, प्रकार पूछा जाए, तो आपके छे प्रकार के सरनाम होते हैं। Q8 में पुछा है अतिसूधो सनेह को मारग है जहां नेकु सयानक बाक नहीं। अतिसूधो सनेह को मारग है जहां नेकु सयानक बाक नहीं। यानि ये पंक्तियां कहते हैं जो सनेह का मारग होता है। सनेह का मारग मतलब सनेह का मारग है यानि प्रेम का मारग है। अतिसूधो अति क्या है सीधा है सरल है। जो सनेह प्रेम का मार्ग है वो मार्ग अति सीधा है बहुत ही सरल है लेकिन कह रहे हैं वहाँ पर जहां नेक सयानप बाक नहीं जहां पर सयानप नहीं है चानाकी नहीं है वहाँ वक्रता नहीं है टेड़ा पेड़ा नहीं है कि सनेह के मार्ग में कुटिलता आ जाए हुसियार आजाए नहीं वो बड़ा सीधा मार्ग है अगर उस पर चलते हैं तो आसान मार्ग है उसमें अगर उस मार्ग में आप होसियारी करते हैं चालाकी करते हैं तो फिर वो टेड़ा मिड़ा हो जाता है उसको सनेह का मार्ग नहीं कहते हैं ऐसा कहने वाले जो होते हैं वो कौन से हो पंतियां होती है अतिशूधो शनिय को मारग है पंतिके रचीता घनानंग जी है कोश्चन नमनो मीरा भाई के गुरू का नाम बताना है किसके मीरा भाई के गुरू का नाम बताना है मीरा भाई के गुरू का नाम बताना है मीरा भाई के गुरू का नाम बलबाचर था नरहर द को ही हम क्या कहते हैं जी रैदास के नाम से भी हम जानते हैं तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा रैदास रैदास को ही हम किस नाम से जानते हैं रविदास की नाम से जानते हैं संतर रविदास के नाम से भी आप जानते हैं तो सी विकलपाप क्या हो जाएगा सही हो Question number हम 10 में प्रवेश करते हैं पूछा है मुहावरा मुहावरा पूछा है दिनों का फेर होना क्या है दिनों का फेर होना मुहावरे का सही अर्थ आपको बताना है कि दिनों का फेर होना का अर्थ क्या होगा जैसे तैसे समय काटना दिनों का फेर होना भागि का चकर जानकार से बाद्चि पाना या दिन कटे नौ कटना क्या है? दिनों का फेर होना जब नीके दिन आई हैं बनतन लगी हैं देर यानि अगर आपकी अच्छे दिन आते हैं तो बनते हुए देर नहीं लगते हैं यानि आपको रहिमन चुप हो बैठिये रहिंदा जी कहते हैं कि रहिमन चुप हो बैठिये देख दिनन के फिर जब नी के दिन आई हैं बनत न लगी है देर जब नी का अच्छा दिन आता है तो बनते हुए देर नहीं लगती है तो दिनों का फिर होना इसका मतलब क्या होता ह ये भाग्य का चकर है इसका है भाग्य का चकर है अतह उत्तर क्या हो जाएगा प्यारे आपका बीबी कल्प यहां पर सही हो जाता है कौनसा बीबी कल्प आपका सही हो जाएगा भाग्य का चकर question number हम इग्यारे में प्रुविश करते हैं अनाथ पूछा है अनाथ सब्द का लिंग परिवर्तन अनाथ सब्द का लिंग परिवर्तन करने के लिए किस प्रत्य का उप्योग करना उचीत होगा आपसे पूछा गया है जो अनाथ सब्द है इसको हम अगर लिंग परिवर्थन कर देते हैं यानि अनाथ क्या है? ये पुलिंग है अनाथ क्या है? ये सब्द क्या है? ये पुलिंग है इसको अगर हम कौन सा प्रत्य लगा दिया जाए? कि यह इस्त्री लिंग में परिवर्थित हो जाएगा इनी प्रत्य लगा दिये यानि अनाथिनी अनाथी अनाथा अनाथिक इसमें कौन सा प्रत्य लगा दिया जाए कि यह क्या होगा पूलिंग से इस्त्री लिंग में परिवर्टन हो जाए ऐसा यह कह रहा है question number 11 आपका उत्तर की यह प्रक्षा है कि क्या आप देती हैं लेकिन इहां ध्यान में रखेगा अनाथ जो है यह पूलिंग है इसमें कौन सा प्रत्य लगा देंगे इसमें जब हम प्रत्य लगाते हैं तो आप प्रत्य लगाते हैं हम आप प्रत्य अगर लगा देते हैं तो यह सब बन जाएगा अनाथा बन जाएगा और अनाथा जो है ये कौन सा लिंग हो जाएगा इस्त्री लिंग हो जाएगा ध्यान रखेगा अनाथिनी नहीं बनेगा अनाथिनी नहीं होता है अनाथ का इस्त्री लिंग अनाथिनी नहीं होता है ये आपको ध्यान होना चाहिए अनाथ क प्रत्य का इस्त्री लिंग क्या होता है अनाथ है यहाँ पर आ प्रत्य लगा करके हम इसको इस्त्री लिंग में क्या करते हैं परिवर्दित कर देड़े सावार का जोका हौ आवारा मसीह । मिलजुलमन अर्धनारिस्वर्ष आपको ये बताना है कि इन में से कौन बिश्वप्रभागर की रचनाएं हैं कौन सी रचनाइं केवल को खो गाँ खो गाँ ऑगाँ तिनो खो और को आपका उत्तर हो गया आप पी जानते हैं मिलजुलमन जो है ये किसका है मृझुला गडग का है, इसका मृदुलागर्गे जी का है, अब आवारा मसीहा भी इन्ही का है और अर्धनारिस्वर भी इन्ही का है, तो आपका जो उत्तर हो जाएगा, वो कौ और खो हो जाएगा, उत्तर क्या हो जाएगा प्यारे, वो कौ और खो हो जाएगा, यानि डी बिकल्पाप का क्या हो जाता है सही हो जाता है अवारा मसीहा और अर्धनारिस्वर क्या है विश्णु प्रभाकर की ये रचनाएं होती है प्लियर है चलिए आगे बढ़ते हैं कोश्ण नमर तीरे मुझे आपके हस्ताक्षर चाहिए रेखांकित पद में वचन बताईए क्या रेखांकित क्या किया है हस्ताक्षर को रेखांकित किया है और ये पूछा है इसका मुझे वचन बताईए कि क्या ये एक वचन है या नित्य एक वचन है या बहुबचन होता है. एक बचन का उसे कहते हैं ज़िए एक बचन का परिवर्तन जिन सब्दों का बहुबचन में हो जाए. उसे हम क्या कहते हैं? एक बचन और बहुबचन. नित्य एक बचन कहने का मतलब उसका बहुबचन होता ही नहीं है. नित्य बहुबचन कहने का मतलब उ एक बचन होता ही नहीं है यह यमेशा किसमें हस्ताक्षर का कभी जो है एक बचन नहीं होता है यह नित्य जो है बहु बचन के सब्द होते हैं तो उत्तर आपका क्या हो जाएगा उत्तर यहां पर हो जाएगा सी बिकल्प क्या हो जाएगा सई हो जाएगा सी बिकल्प क्या हो नित्य बहुबचन क्या हो जाता है, हस्ताक्षर क्या है, नित्य बहुबचन है, कोशन नमर चोदे, चोदा नमर का कोशन क्या है, हे प्रभो आनंद दाता ग्यान हम को दीजिए, सिग्रसारे दूरगुनों को दूर हम से कीजिए, तो पूछा है कि हे प्रभो आनंद दाता ग् कौन सा चंद है ? यह भी आपको साथ साथ बता दिना है यह प्रभो आनंद दाता ज्ञान हमको दीजिए यहाँ पर जो चंद होगा वह क्या होगा प्यारे? यहाँ पर जो चंद होगा यह 2, तो एक तीन दो पांच दू साथ दू नौ एक दस तू बार है दू चवज है दू सोल है एक सत्र है अठार है उननेस उननेस दू एककिस एककिस दू तेईस तेईस चवविस चवविस दू चवविस टोटल आगे चवविस इसमें 22, 16, 26 और 24 है अब उत्तर जो हो जाएगा यानि 14 और 12 पर जब यती होता है तो इसे हम क्या कहते हैं गीती का कहते हैं क्या कहते हैं गीती का छंद कहते हैं जब किसमें टोटल 26 मात्राएं हो 14 और 12 पर 14, 14 और 12, 12 पर क्या होता है यती होता है तो हम उससे हम क्या कहते हैं 26 मात्राएं गीती का छंद के नाम से जानते हैं क्वेश्चन नमर 15, 15 का उत्तर है, पुलिंग सब्द की पहचान करिए, यहां पुछा है पुलिंग, अब इसमें दिया है आग्या, आग्या दी जाती है, पानी पिया जाता है, आसा की जाती है, योग्यता होती है, यानि हम क्रियाओं को लगा करके भी पहचान सकते हैं, क्रि की जाती है, योग्यता है, यहां का जो उत्तर होगा, वो क्या हो जाएगा, वो पानी हो जाएगा, उत्तर क्या हो जाएगा, पानी हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, आपका सही हो जाएगा, पानी क्या हो जाएगा, आपका पुलिंग सब्द हो जाएगा, क्या पानी ह यह क्या है Пूलिंग सब्ध है ध्यान में रखिए पानी पिया जाता है Qection 60 में आ जाये 16 क्या है जी 16 व द्रस्फे कौन सा युर्घ्म क्या है और संकत है यह आपको बताना है लिपी है लिपियां लिखा गया है संसा है संसाई बधु है बधुएं बंदर है बंदर इन लीख कि है यहां वचन की दिशे आपको बताना है कि कौन सा असंगत है वचन की दिशे यहां पर पर क्या हो गया असंगत है ठीक है यहाँ पर अगर देखा जाए बेसिकली देखा जाए तो आपको यहाँ पर जो मात्रात्मक तुटिया होई है इसमें तो इसमें जो हो जाएगा आपको लिपिका लिपियां जो लिखा गया है यह बचन की लिपि कैसे लिखी जाएगी लिपियां कैसे ऐसे लिखा जाएगी लिपियां होती है यहाँ पर छोटी एकी मात्रा लगती है यह बचन की दिल से असंगत हो गया लेकिन बंदर और बंदरी क्या है यह भी नहीं है यह भी यूगमाज संगत है, क्योंकि यहाँ pulling और इस्त्री link आगया, बचन का तो है नहीं, अतह A और D बिकल्प दोनों आप हला कि इसमें pulling और इस्त्री link का मैटर आगया है, बचन की द्रिस्पे तो आपको यह ही बिकल्प सही है, लेकिन इसको भी pulling और इस्त्री link के link की द्र यह आपके स्था हो जाते हैं बचन की दशी गलत हो जाते हैं ऐसा अगर कभी पूछा जाए तभी भी विकल्ब हलाकि डी भी विकल्प आपका गयता होता है चैक कोश्चन नंबर हम सत्रे में आते हैं, सत्रे का उत्तर आपको बताना है भारत दुर्दशा किस की रचना है प्यारे भारत दुर्दशा किसकी रचना है ये भारत में अथार में आते हैं सूची प्रष्ट कि इसका अर्थ है मुहाबरे को अर्थ से क्या करना है मिलाना है यानि जो सूची फश्ट है और सूची सिकेंड है मुहाबरे को अर्थ के साथ क्या करना है मिलान करना है क्लियर है चलिए अब आपके सामने यहाँ पर दिया गया है क्या दिया गया है आसमान फट जाना एणिया रगणना आठा ठ खासू रोना, कब्र में पैर लटकना, यह दिया गया है, बहुत अधिक बिलाप करना, बहुत दोर धोब करना, अचानक आफ़ता पढ़ना, मृत्यु के समीप होना, आस्मान फट जाना, कहते हैं लग रहा है कि आस्मान फट गया है, यानि अचानक जो है आफ़ता गई, तो एका जो बिकल्प होगा, वो क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, एका बिकल्प तीन देखे, कहाँ पर है, एका बिकल्प तीन यहाँ पर भी है, एका बिकल्प तीन यहाँ पर भी है, चलिए, एडिया रगणना, एडिया रगण रहे हैं, यानि आप जो है, बहुत दोर ध तो एड्या जो रगणना हो जाएगा वह क्या हो जाएगा बी का two हो जाएगा बी का two कहां है यहीं पर है बी का two यहां मिल जाता है यहां बी का one है इसलिए यहीं से clear हो जाता है कि आपका db कल्ब सही लेकिन और भी बढ़ जाएगे आठा ठासूर होना बहुत अधिक बिलाब करना यानि c का ये 2 सारी b का 2 और 3 का 3 हो जाएगा कब्र में पहल लटकना यानि d का 4 हो जाएगा उत्तर जो हो जाएगा आपका वो कौन सा कौन सा हो जाएगा यह db कल्ब क्या हो जाएगा सही हो जाएगा एक बार चेक कर लिजिएगा कि d ही होना चाहिए एक बार आप लोग चेक कर लिजिएगा अगर गलत होगा तो कमेंट में बता दीजिएगा लेकिन सही है कोश्चन नमर 19 19 नमर भावभूत ने किसे रसराज की संग्यादी है क्या पूछा क्या थी भावभूत ने किसे रसराज की संग्यादी है यानि कौन रसराज है स्रिंगार रसराज है करोन रस है कि भक्ति रस है या वीर रस है बहुभूत ने एक ग्रंथ लिखा जिसको कहते हैं उत्तर रामचरित, क्या कहते हैं उत्तर रामचरित, ये बहुभूत कहते हैं, बहुभूत ने रसराज की जो संग्यादी, उत्तर रामचरित में बहुभूत ने किसको करुण रसको रसराज की संग्यादी है, किसको माना है करुण रस को माना है भवभूत इने किसको माना करुण रस वैसे साधारन अगर पूछा जाए रसराज किसे कहते हैं तो साधारन रूम में हम स्रिंगार रस को रसराज कहते हैं लेकिन चुकी भवभूत ही दिया है तो भवभूत के अनुसार रसराज कोन है वो करुण रस उत् उच्चार्ण अस्थान बताना है क्या बताना जी सौ का उच्चार्ण अस्थान बताना है आप एक शुत्र पढ़े होगे रिटु रशानाम मुर्धन्या क्या है रिटु रशानाम ठीक है मुर्धन्या एक रहा है कि जो यह सब्द मुरधा भाग से जो बोले जाते हैं उसमें कौन कौन से सब्द होते हैं तो मुरधा भाग से बोलने वाले सब्द क्या होते हैं री होते हैं, टौ मतलब टौ बर्ग होता है, इसके अलामा रो, इसके अलामा सो, ये कहां से भूले जाते हैं, मुर्धा से भूले जाते हैं, यानि आपका उत्तर जो हो जाएगा, प्यारे, वो उत्तर क्या हो जाएगा, आपका कौन सा बी विकल्प क्या हो जाता है, सही हो जा पंख का तत्सम रूप आपको पूछा है पंख का पाक होता है पक्ष होता है परक होता है या पक्षवार होता है पंख का तत्सम रूप क्या होता है आप जानते हैं पंख का तत्सम रूप क्या होता है पक्ष होता है क्या हो जाएगा जी पक्ष हो जाएगा और उत्तर क्या हो बिप्रितार्थक सब्द बताना है क्या बताना है जी नैसर्गिक का बिप्रितार्थक नैसर्गिक मतलब होता है जो प्राकृतिक हो नैसर्गिक को ही हम क्या कहते हैं प्राकृतिक कहते हैं यह अनुर्वर दिया है अनुर्वर का जो विलोम होता है वो क्या होता है उर्वर होता है जी उर्वर का क्या अनुर्वर आविर भाव का क्या होता है तीरो भाव होता है आविर भाव का तीरो भाव होता है विलोम होता है प्राकृत और नैसर्गिक एक ही है प्राकृत का भी कृतिम होता है और नैसर्गिक का भी क्य होता है कृत्रिम होता है आपसे पूछा जाए कि प्राकृत का बिलोम क्या होगा प्राकृत मतलब जो प्रकृति द्वारा प्रदत नैसर्गिक मतलब भी प्रकृति द्वारा प्रदत इसका बिलोम क्या होगा कृत्रिम होगा यानि कौन सा विकल्प सही हो जाएगा डी विकल् में कुन्जन में क्यारिन में कलित की लिकंत है कूलन कसा किसकी परियावाची जो मैं पंक्ति बोला हूँ यह किसकी पंक्ति है पदमाकर की पक्ति है तो यहां कूलन कसा किसकी परियावाची है जी परियावाची पूछा है यह नौका की परियावाची कुलंग क्यों किसकी पर्याइवाची होती है यह आप सही हो जाएगा साहीँ हो जाएगा हैं Q2 में हम चोबीस में पूछा है नध्या गमने iade नध्या करा संधि विग्रह यहां नहीं होगा संधि विचेद संध के साथ किस का प्रियोग किया जाता है संधिक연 किया होता है ? संधि के साथ जो होता है वग्रहní कि प्रियोग है संधी के साथ हम विच्छेद का प्रियोग करते हैं तो यहां पूछा है संधी विच्छेद क्या करते हैं विच्छेद करते हैं पूछा है नद्यागम अब आप नद्यागम को जब हम इसको तोड़ेंगे इसका हम विग्रह करेंगे तो विग्रह क्या हो जाएगा नदी हो जाएगा, धन क्या होगा, नदी, धन, आगम हो जाएगा, क्या हो जाएगा, आगम हो जाएगा, यहां से जो मिल जाएगा, प्यारे, वह बड़ी E मिलेगा, बच क्या जाएगा, नद बच जाएगा, यहां से क्या मिलेगा, आ मिलेगा, बच क्या जाएगा, गम बच जाएगा यह कह रहे हैं कि यह कह रहे हैं इ और आ मिलकर के किसका निर्माड करेगा या का निर्माड करेगा न दो में आ जुड़ेगा तो यह क्या हो जाएगा द्या हो जाएगा और यह गम हो जाएगा इसी को जो द्यो होता है इस द्यो को आप द्यो ऐसे भी लिख सकते हैं इस द्यो क पूछा जाए कौन सी संधी है तो आपकी जो संधी बनेगी नद्यागम में वह कौन सी यानस्वर संधी बनेगी कौन सी संधी है यानस्वर संधी से इस सद्य का निर्माण होता है तो यहाँ पर जो पूछा गया है उत्तर क्या होगा नदी धन आगम हो जाएगा बराबर नद आपका पूचर नमबर 25 लिखा है कि अनुरूप में कौन सा समास है क्या पूचाóg कोन सा समास है अनुरूप में अनुभाव अनुगमन ये सभी के सभी कौन से समास आपके हो जाएंगे पहला पद अब्य जब हो जाता है तो हाँ पर क्या हो जाता है अब्य युहाव समास से हाँ पर हो जाता है तो ये क्या हो गया 25 को उत्तर क्या हो गया डी वी कलप आपका सही हो जाता है question number हम 26 में आते है वर्तनी की दिर से निमलखित में से सुद्ध शब्द बताना है क्या बताना है जी शुद्ध सब्द आपको बताना है कि कौन सा इसमें सुद्ध सब्द है किसके वर्तनी की दिर से आपको ये बताना है कि कौन सा क्या होगा ये शुद्ध शब्द होगा वर्तनी की द्रिस्य आपको बताना है तो अनुग्रहीत होता है अनुग्रहीत होता है अनुग्रहीत या अनुग्रहीत तो आप ये जानते हैं ग्रिहीत सब्द सही होता है तो इसलिए अगर वर्तनी की द्रिश से आपसे पूछा जाए तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा ये क्या हो जाएगा वर्तनी की द्रिश से अनुग्रिही तो सब्द सही होगा यानि 26 का उत्तर सी बिकल्प आपका सही हो जाता है कोश्य नबर हम 27 पे चलते हैं पुछा गया है उत्राधिकार में प्राप्त संपत्य अगर आपको कोई संपत्य उत्राधिकार में मिल रही है तो उसे हम क्या कह देंगे उसे हम क्या कहते हैं उसे हम क्या कहते हैं धरोभर कहते हैं उत्रादिकार कहते हैं, रिक्त कहते हैं, या परिशंपत्य कहते हैं, अगर आपको कोई उत्रादिकार में मिलता है, संपत्य मिलती है, पिता की संपत्य मिलती है, तो पैत्रिक संपत्य है, लेकिन उत्रादिकार के रूप में मिला, तब उस संपत्य को हम क्या कहेंगे, उस संपत्ति को हम क्या कहते हैं जी रिक्त संपत्ति कहते हैं जो उत्तरादिकार में आपको प्राप्त होती है कोश्चन नंबर हम 28 में प्रिव्यस करते हैं 28 पूछा गया है जो उपसर्ग है उपसर्ग का प्रियोग होता है कहां पर होता है जी उपसर्ग का प्रियोग सब्द के आदमी होता है, सब्द के मद्ध में, सब्द के अन्त में या इन्पे से कोई, जो उपसरग है, उपसर्ग का प्रियोग कहां होता आपे जानते हैं, जब किसी मूल शब्द के पहले, इसके मूल शब्द के पहले, मूल सब्द के पहले अगर पहले लगा कोई लगा सब्दांस लगा तो वो क्या हो गया अगर मूल सब्द के बाद में लगा तो उसे हम क्या कहते हैं प्रत्य कहते हैं यानि किसी सब्द के आदि में आदि मतलब सुरू प्रारंब पहले अगर लगता है तो उसे हम क्या कहते हैं उपसर्ग कहते हैं अगर हम अंत में लगाते हैं या बाद में लगाते हैं तो उसे हम प्रत्य कहते हैं जैसे अगर मान लिजे हमने लिखा अनु से लगाया अनुगमन बना दिया अनुमान बना दिया अगर मान लिजे हम सम उपसर्ग लगा करके संगम बना दिया, संगम में कौन सा उपसर्ग होगा, संगम में कौन सा उपसर्ग होगा, संगम में कौन सा उपसर्ग होगा, विज्यान में कौन सा उपसर्ग होगा, विज्यान होगा, वी उपसर्ग होगा, वी उपसर्ग होगा, ये सभी के सभी उपसर्ग होते है अता उत्तर क्या हापका हो जाएगा ये भी कल्प आपका सही हो जाता है Question number 8 Question number 29 में आते हैं ये 28 नमर का था? जी 29 29 में देखते हैं वाक्य का बरगी करण कितने आधार पर किया जाता है एक सब्द का बरगी करण होता है और एक वाक्य का वर्गी करन होता है तो जब वाक्य का वर्गी करन हम देखा जाए किसका वाक्य का वर्गी करन जब हम करते हैं तो एक वर्गी करन पहला जो वर्गी करन होता है इसे हम कहते हैं रचना के आधार पर वाक्य ये हम करते हैं और इसका दूसरा है अर्थ के आधार पर वाक्य क्या होता है अर्थ के आधार पर वाक्य रचना के आधार पर वाक्य और अर्थ के आधार पर वाक्य कहते हैं ये दो प्रकार से वाक्यों का बरगी करना होता है अब यहाँ पर आप अगर देखेंगे तो रचना के आधार पर वाक्य को हम तीन भागों में भी भाजित करते हैं अर्थ के आधार पर वाक्य को हम आठ भागों भी भाजित करते हैं इसी में आपको सरल वाक, संजुक्त वाक और मिस्र वाक आता है अर्थ के आधार पर वाक्यों में बिधी वाचक, निश्यद वाचक, आग्या वाचक, प्रश्ण वाचक, बिश्मे वाचक, संदे वाचक, संकेत वाचक आता है तो आप से पूछा वाक्य का बरगिकरन प्राया लोग आप लोग दो तीसरा उतर देदर हैं तीन तीन उत्तर नहीं होगा, बलकि क्या हो जाएगा, यह है, दो उत्तर हो जाएगा, और इसका उत्तर क्या हो जाएगा, यह भी कलप आपका सही हो जाएगा, वाकिका बरिगरां दो आधारों पर किया जाता है, clear, चलिए, question number हम 30 पर आते हैं, 30 है, साहित लहरी किसकी रचना है, ब यह रसकान की रचना है, कबीर की रचना है, सूर की रचना है, यह मीरा की रचना है, किसकी है, साहित लहरी किसकी रचना है, आप खूब जानते हैं, साहित लहरी, यह किसकी रचना है, जी, यह बाबा सूर की रचना है, किसकी है, बाबा सूर की रचना है, इन्हीं जो है, व र SIMrender का इसको बाबा सूर को क्या जाता है वासलरसका सम्राट कहां जाता है इनों ने कृष्ण के बाल रूप का वर्णन किया है ओ वर्णन इस ऐसा कहा इन अंधि आंखों से जिने आँखे जिसके पाथ दिखाई नहीं देता हो ऐसा वरणन बहुत सारी विद्वान इसको मानते ही नहीं है कि ऐसा नहीं हो सकता है जो अंधा हो और इस प्रकार से वरणन करता हो गुटुरन कान किलकत कान घुटुरो नावत ऐसे कैसा वो वरणन कर सकता है ऐसा वो वरणन ही नहीं कर पाएगा चुकि वो तो देख नहीं रहा है लेकिन फिर भी क्या होता है मैया मुरी दायू बहुत किजायू तो ये कैसे वरणन हो सकता है कैसे कोई कर सकता है लेकिन बाबा जिसकी ऊपर इस्वर की कृपा हो वंसी धर की कृपा हो राधे रानी की कृपा हो भागवान की कृपा हो जिसको जो मानता है अगर वो उसकी कृपा है वो कुछ भी कर सकता है वो असंभो को भी संभो कर सकता है इसलिए तीस को तर साहित लहर किसकी रचना होती है ये बाबा सूर की रचना होती है ये सी भी कलप आपका सही हो जाता है और इसी के साथ जो आज का सेशन है ये जो मैंने आपके 30 प्रशनों का ये सेशन लिया ये सेशन समाप्त होता है आप जरूर अपनी लेखनी को जरूर उठाइएगा यानि हाथ की लेखनी को जरूर कमेंट करिएगा कि प्रश्ण कैसा लगा प्रश्णोतरी आज की कैसी लगी जरूर लिखिएगा अगर आपको लगता है कि सचमुछ ये प्रश्णोतरी आपके काम की है तो आपके अनुसार अपने सब्दों में उसको पिरो दीजिएगा कमेंट के माध्यम से अगर नहीं अच्छी लगी खराब लगा तो ओभी कर दीजिएगा कुई दिक्कत नहीं है आपको जैसा लगे अपनी अभिव्यक्ति की छमता आपके अंतरगत है उसको हमको एक माध्यम मिला है तो जरूर ब्यक्ति करना चाहिए आज के लिए बस इतना ही सभी लोगों को दिल से राधे राधे